Hello friends, welcome to our channel Crypto with Vishal. आज के वीडियो में बात करेंगे गाइस कुछ इंपॉर्टेंट crypto मार्केट की न्यूज़ अपडेट्स के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो अपडेट्स हैं उसमें थोड़ा मेरे एंड से डिले है, क्योंकि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि 10 तारीख तक मैं बाहर हूँ, तो थोड़े से अपडेट्स जो है वो डिले आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो गाइस bitcoin के बारे में बात करें तो जब ये वीडियो बना रहा हूँ मैं, bitcoin का करंट प्राइस है यहाँ पे अभी सत्ताईस हज़ार एक सौ सत्तर, आप बोल सकते हैं सत्ताईस हज़ार दो सौ के नियर अबाउट यहाँ पे है। bitcoin के प्राइस में अगर आप करंटली देखेंगे तो आपको ना, अगर कैंडल्स आप देखेंगे तो आपको ज़्यादा मजबूत वाली नहीं देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगर आप देखें ना, स्पाइक ज़्यादा है, ऊपर की तरफ हो या फिर नीचे की तरफ हो यहाँ पे। इसका एक इंपॉर्टेंट रीज़न मुझे ये भी लगता है कि थोड़े से फंड जो है वो फिर से स्टार्ट हो गए हैं। पहले हम लोग टेलीग्राम पे मैंने अपडेट कर दिया था, हम लोगों ने इसके बारे में कोई कल वीडियो नहीं किया था। पहले हम लोगों ने गेट डॉट आई ओ के बारे में सुना था कि गेट डॉट आई ओ के कुछ रूमर चल रहे हैं, और कल, कल इनफैक्ट परसों लेट नाइट से mexc के ट्वीट चल रहे थे। मैंने टेलीग्राम पे अपडेट भी आपको कर दिया था कि अब mexc के बारे में बात हो रही है कि जिस तरीके से जो एफ टी एक्स हुआ था वही हाल mexc का होने वाला है। क्लियर, क्लेरिफिकेशन आया है उनके एंड से, पर कुल मिला के रूमर्स जो है वो फिलहाल मार्केट में यहाँ पे बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, क्योंकि थोड़ा सा मार्केट अभी यहाँ पे अगर हम न्यूज़ की बात करें तो वहाँ से पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, तो उसको किसी तरीके से इसलिए कि उस स्पीड में वो ना जाए, थोड़े से नेगेटिव रूमर्स जो है यहाँ पे फैल रहे हैं, जिसका इम्पैक्ट कहीं ना कहीं प्राइस में भी हमें देखने को मिला। मेरे हिसाब से ये जो एक छोट, जो अगर आप देखेंगे ना तो ये कैंडल्स उतनी मजबूत यहाँ पे नहीं बन रही है जिस तरीके से बननी चाहिए। स्पाइक इनके अंदर ज़्यादा यहाँ पे आ रहा है, जो पतली वाली लाइन है ना वो इनमें यहाँ पे ज़्यादा बनी है, जिसका एक इंपॉर्टेंट रीज़न यहाँ पे ये भी हो सकता है। न्यूज़ अपडेट के बारे में बात करें तो अच्छी चीज़ें हैं जिनके बारे में हम आज के बारे में बात करेंगे। तो पहली चीज़, बहुत दिनों से जो यूएस का ड्रामा चल रहा था debt ceiling को लेके, वो फाइनली यहाँ पे ऑफिशियली लेवल पे यहाँ पे क्लियर हो गया है। जो था बिल वहाँ पे आ गया था, उसके फेवर में यहाँ पे वोट हुए। अब एक और चीज़ याद रखिएगा, अभी जब ये वीडियो बना रहा हूँ मैं 2023 में है, हम लोग थर्ड जून में, तो ये जो debt ceiling को लेकर रेज करने की बात हो रही थी यहाँ पे, वो रेज हो गया है। पर अब ये याद रखिएगा कि ये भी 2025 तक हुआ है, तो 2025 में आपको फिर इस तरीके का ड्रामा होता हुआ दिखाई देगा। एंड में होगा वो रेज किया जाएगा, पर उससे पहले बहुत सारा हमने बात करी थी कि जो अपोजिशन पार्टी है उनके बीच में और जो करंट जिस जो पावर में पार्टी है उनके बीच इस तरीके की चीज़ चलती रहेंगी, और फिर से 25 में हमें ये सारी चीज़ें होती हुई दिखाई देंगी। अभी के लिए जो है फाइनली यहाँ पे सॉर्टेड है, ऑफिशियली चीज़ें अप्रूव हो गई हैं। दूसरी भी चीज़, क्योंकि तीन अपडेट्स यूएस की तरफ से, अगला जो अपडेट है वो भी यूएस की तरफ से ही है यहाँ पे, तो crypto रेगुलेशन की क्लैरिटी के लिए बिल जो है वो लेके आ रहा है। इसमें मुझे बड़ी एक सरप्राइज चीज, सरप्राइज चीज़ लगी, वो ये था कि जो इसमें लॉ मेकर है उसमें एक है United State House Finance Services Committee और दूसरा है हाउस एग्रीकल्चर कमेटी। तो मुझे ये थोड़ा सा समझ में नहीं आया, मैंने कोशिश भी करी समझने की एग्रीकल्चर कमेटी को क्यों लेके आए। मुझे लगा कि शायद एग्रीकल्चर कम्युनिटी, अ, कम्युनिटी को इसलिए लेके आए हैं यहाँ पे कि जो bitcoin को लेके बात होती है, कि एनर्जी को लेके बात होती है, तो शायद एग्रीकल्चर कम्युनिटी को यहाँ पे इसलिए लेके आए हैं। तो कुल मिला के यहाँ पे इन्होंने सिविलाइजिंग ऑफ फाइन, अ, फंक्शनल फ्रेमवर्क जो है लेके आए हैं, जो बिल, अ, प्रपोज बिल है उसका नाम है, और इसका जो मेन एम है वो है क्लियरिटी लाना crypto के में, रेगुलेटरी के बारे में कैसे उसको रेगुलेट किया जा सकता है यूनाइटेड स्टेट के ऊपर। तो अगर आप देखें ना, ये सारे अपडेट्स इंपॉर्टेंट इसलिए हैं कि यूएस में काफ़ी ज़्यादा वो रेगुलेशन लाने के पीछे पड़े हुए हैं, चीज़ें हो रही हैं वहाँ पे, और इसका इम्पैक्ट हमें इंडिया में भी होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि इंडिया हम लोगों ने बहुत बार देखा है, यही होता है कि एंड ऑफ द डे हम लोग आके यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं जो बाहर होता है। तो यूएस बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा वहाँ पे, किस तरीके से यूएस चीज़ें लेके आता है, तो हो सकता है वही same to same copy paste India में भी कर दिया जाए। अगली एक और चीज़ है, ये भी पॉजिटिव चीज़ है। पॉजिटिव क्यों है वो मैं आपको बताता हूँ। टेलीग्राम पे अगेन ये कल हमने बात कर ली थी, जिससे ये भी बात करी थी कि मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल देखने को मिल सकता है। तो यूएस का जो जॉब ग्रोथ का डेटा था वो निकल के आया, unemployment का रेट जो था वो राइज हुआ है 3.7%, 3.5 की उम्मीद थी। तो आप बोलेंगे इसमें अच्छा क्या है? देखिए अच्छा ये है कि ये सारी चीज़ें एक प्रेशर बना सकती हैं एफओएमसी की मीटिंग पे इंटरेस्ट रेट को ना किया जाए इस बार। हो सकता है अगली बार होगा, खैर इन्होंने बोला भी है, पर इस बार हो सकता है कि इंटरेस्ट रेट हमें राइज होता हुआ ना दिखाई दे, और अगर ऐसा होगा तो bitcoin के प्राइस पे उसका एक अच्छा इम्पैक्ट होता हुआ हमें देखने को मिल सकता है। खैर अभी इस चीज़ में, अ, दो हफ्ते पड़े हुए हैं, पर जब भी ये डेटा अपडेट निकल के आएगा और अगर वो नहीं होता तो हमें एक मूवमेंट होता हुआ दिखाई दे सकता है bitcoin के प्राइस में। अगली चीज़ Hong Kong से, कई दिनों से हम लोग Hong Kong की बातें कर रहे थे, तो फाइनली चीज़ें स्टार्ट हो गई हैं, crypto एक्सचेंजेस को लाइसेंस मिलने स्टार्ट हो गए हैं, रिटेल ट्रेडिंग हो गई है। तो मैं ट्राई कर रहा हूँ कि मेरे जो जान पहचान में एक्सचेंजेस हैं या जो लोग हैं थोड़ा उनसे एक बार बात की जाए। बाहर हूँ उस वजह से इतना कोऑर्डिनेट नहीं हो पा रहा है, तो एक बार वहाँ से भी कुछ कोऑर्डिनेट हो पाएगा तो एक्चुअल पता चलेगा कि ग्राउंड रियलिटी क्या है। मीडिया में जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो ठीक है, पर एक्चुअल में वहाँ पे क्या हो रहा है। तो एटलीस्ट इकोसिस्टम के लिए तो एक पॉजिटिव चीज़ है ये Hong Kong की तरफ से कि चीज़ें सही तरीके से स्टार्ट हो रही हैं। चाइना क्या गेम खेलेगा क्या नहीं खेलेगा वो हम लोग देखेंगे। एक और चीज़ है यहाँ पे, मैं कई दिनों से इस बारे में सोच रहा था बात करूँ, तो अभी ये Hong Kong का ही टॉपिक आया, बात करते हैं। देखिए ये जो, अ, सारी चीज़ें हो रही हैं ना, ये हमें बहुत अच्छा इम्पैक्ट आने वाले टाइम में दे सकती हैं। Hong Kong की एंट्री, वहाँ से चाइना की एंट्री। लेकिन एक चीज़ है, हिस्ट्री, इतिहास जो है ना इस बात का गवाह है कि जब जब एक बार बीटीसी अपना ऑल टाइम हाई बनाता है, बुल मार्केट आना स्टार्ट होता है, तो वो टाइम पे ना हमेशा से एक चीज़ रही है और वो ये रही है कि मार्केट चाइना ने ही गिराया है। और इस बार चाइना के पास पावर बहुत ज़्यादा आ जाने वाली है Hong Kong की वजह से। खैर अब कई लोग बोलेंगे यार ये तो बात की बात है, एक बार बुल मार्केट तो देख लें, हमने तो खाली सुना ही है, हम तो जब से आए हैं नुकसान में। खैर आगे की बात है, इसको किसी और वीडियो में करेंगे, पर ये चीज़ ऑल टाइम हाई जब एक बार बीटीसी अपना बनाएगा तब हम लोग इस चीज़ के बारे में बात करेंगे। ऑल टाइम हाई से रिलेटेड ही दूसरा है, ट्विटर पे एक मैंने चार्ट यहाँ पे देखा था, तो इन्होंने एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बताई है और इन्होंने एक जो पैटर्न यहाँ पे दिखाया था, और अगर आप देखेंगे तो बीटीसी इसी पैटर्न पे यहाँ पे चल रहा है। तो ये पैटर्न आप ये नीचे की तरफ जो वाइट वाला स्क्रीन है यहाँ पे आप देख सकते हैं, और यही पैटर्न जो है एग्जैक्टली यहाँ पे उसी तरीके से फॉलो यहाँ पे होता हुआ दिख रहा है। तो इनके अकॉर्डिंग जो इन्होंने एनालिसिस दिया था, इन्होंने बोला था कि बीटीसी का प्राइस हज़ार एक लाख से डेढ़ लाख डॉलर हमें कुछ ही महीनों में आता हुआ दिख सकता है। और ऐसे बहुत सारे प्रेडिक्शन है जो यही बता रहे हैं। खैर इन्होंने तो डेढ़ से दो बोला था, पर मैं एक से डेढ़ लाख बोल रहा हूँ, आने वाले कुछ महीने में हमें देखने को मिल सकता है। देखिए ये जो चार्ट के पैटर्न्स हैं स्पेसिफिकली जो हम लोग अभी सामने वाला देख रहे हैं, ये चीज़ें हमें कई बार ऐसा दिख लगता है कि यार कैसी फालतू की बातें कर रहे हैं, हम लोग सत्ताईस हज़ार पे हैं, कहाँ हम लोग एक लाख डेढ़ लाख की बातें कर रहे हैं। पर गाइस ट्रस्ट मी, जब बीटीसी का प्राइस एक मोमेंट लेना स्टार्ट करता है ना, और ये मैंने पास्ट हिस्ट्री में देखा है, जब एक बार बीटीसी का प्राइस मोमेंट लेना स्टार्ट करता है ना, तो आपको वो सोचने समझने का भी मौका नहीं देगा कि कब वो कितना बढ़ जाएगा। जिस तरीके से हमने नीचे डाउन कैंडल बनती देखी है ना, उसी तरीके से पता भी नहीं चलेगा कब स्काई रॉकेट जो है बीटीसी का प्राइस बढ़ जाता है। और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल है वो फिलहाल Hong Kong जो है प्ले कर सकता है, अगर सारी चीज़ें जैसा हम लोग सोच रहे हैं उसी पॉजिटिवनेस के साथ अगर वहाँ पे स्टार्ट होती हैं तो। तो ये थे गाइस फिलहाल अभी तक के अपडेट्स जो चल रहे हैं crypto मार्केट के अंदर। वीडियो का इस पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.